हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का Cook With Sonam में। आज मैं आपके लिए एक ऐसे यूनिक वीडियो की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि आप अगर स्टेप्स फॉलो करके बनाएंगे ना तो बहुत ही आसानी से आप इसे घर में बना के खा सकते हैं। तो गर्मियों के लिए ख़ास इसे बना बनाना चाहिए। ये बहुत ही ठंडा होता है पेट के लिए, जो कि है आगरे के पेठे की रेसिपी, जिसको कि बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक किलो petha लिया है, जो कि जिसको कि कुम्हड़ा भी बोलते हैं, सफ़ेद petha. और इसको मैं इस तरह से काट के और इसके जो अंदर वाला भाग है ना बीज का, वो अलग करूँगी और जो ऊपर का छिक्कल है उसको हटाऊँगी। जो मतलब बीज का पार्ट है वो हम लेंगे इसका। तो इस तरह से जो पार्ट है ना ऊपर का और ये छिक्कल, इनको हम कट कर लेंगे। और जो इसके पीसेस हैं ना वो थोड़े बड़े-बड़े ही काटेंगे, ताकि जो petha हमारा जो है वो बने जैसे बाज़ार में मिलता है ना उस तरह का। देखिए ये पीसेस मैंने कट कर लिए हैं। अब इनको हम एक इस तरह के फोक से इसको ब्रेक कर लेंगे, इसमें छेद कर लेंगे। और जितने ज़्यादा आप छेद करेंगे पेठे हमारे उतने ही मुलायम और रसीले बन के तैयार होंगे। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो मैंने यहाँ पर सारे ही पेठे में इस तरह से छेद कर लिए हैं। अब मैं यहाँ एक बड़ा सा बाउल ले रही हूँ जिसमें कि मैं एक चम्मच चूना लूँगी। तो ये चूना बहुत ही ज़रूरी है हमारे पेठे को मुलायम बनाने के लिए। तो इसको इस तरह से पानी में घोल देंगे एक चम्मच चूने को। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो इसकी चूने की मात्रा ज़्यादा कर लीजिएगा। तो इस तरह से इसको पानी में घोल दिया है और ये देखिए पानी का कलर चेंज हो गया है। और जो ये petha है ना ये इस पानी में डाल देंगे सारा का सारा। छेद हमने इसीलिए किए हैं ताकि जो ये चूने के पानी में ये petha रहेगा ना तो अच्छे से हमारा petha मुलायम बने। तो सारे के सारे पेठे को हमने इस तरह से पानी में डाल दिया है और इसको करीब सात से आठ घंटे के लिए हम पानी में ही रहने देंगे। अब सात से आठ घंटे हो चुके हैं। बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे क्योंकि चूना हमारा है ना वो तली में बैठ जाता है। और इसको हम धो लेंगे और वापस से साफ पानी में इसको एक से दो घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। तो एक से दो घंटे हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो हम इसको पानी से अलग कर लेंगे और अच्छे से वॉश करके इसको ले लेंगे। तो इसको बनाना थोड़ा सा मतलब पेशेंस के साथ बनाना पड़ेगा आपको, लेकिन इसके जो रिज़ल्ट आएंगे ना उसको देखकर आपको बहुत खुशी होगी। तो यहाँ पर मैंने ये पानी से petha अलग कर लिया है और एक भगोना ले लिया है मैंने, इस तरह का एक बर्तन। आप चाहें तो कढ़ाई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और उस पर मैंने दो गिलास पानी लिया है और उसमें मैंने ये सारा का सारा petha है जो वो डाल दिया है। और इसको उबलने देंगे, करीब पाँच से सात मिनट के लिए इसको उबालेंगे ताकि जो चूने का थोड़ा बहुत भी इसमें रह गया होगा, जो मतलब कि धोने से नहीं निकला होगा, तो वो उबलने से निकल जाएगा। और इसको इस तरह की एक छन्नी में हम पानी से अलग कर लेंगे। तो इसकी थोड़ी सी भाप निकल जाने देंगे, जो petha हमने उबाला है पानी में, इसको इसी तरह से रखेंगे। और करीब तीन से चार मिनट के बाद हम फिर से वापस वही बर्तन ले रहे हैं और उसमें मैं करीब दो कप चीनी ले रही हूँ। वज़न में करीब चार से पाँच सौ ग्राम है और इसमें मैं आधी गिलास पानी डालूँगी और इसको घोल घोल के इसकी चाशनी बना लेंगे। और जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगी, वैसे ही जो petha हमने उबाल के रखा है ना, उसको इस चाशनी में डाल देंगे। तो यहाँ पर उबाल आनी शुरू हो चुकी है। तो जो petha हमने उबाल के रखा था ना, वो सारा का सारा हम इस जो चाशनी हमारी उबल रही है ना, इसमें डाल देंगे और इसके साथ ही इसको पकाएंगे जब तक कि जो ये petha है वो सारा हमारी चाशनी को एब्जॉर्ब नहीं कर लेता है। बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि जो petha है वो हमारा तली में चिपके नहीं। तो इस तरह से आप देखेंगे, बीच-बीच में इसको मैं चलाती रहती हूँ तो ये petha जो है वो हमारा तली में चिपक नहीं रहा है। आप भी इसी तरह से बनाइएगा। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे ना तो आपका petha बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। मेरा भी बहुत ही अच्छा और टेस्टी बन के तैयार हुआ था। तो इस तरह से देखिए, लगभग लगभग सारी चाशनी ये पेठे ने सोख ली है। तो अब आप इस जो बर्तन को है ना वो हम गैस से नीचे उतार लेंगे और इसको फिर से हम सात से आठ घंटे के लिए ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे इसी भगोने में। किसी और बर्तन में इसको रखने की ज़रूरत नहीं है। अब सात से आठ घंटे हो चुके हैं। देखिए पेठे ने हमारा थोड़ा सा पानी रिलीज़ कर दिया है। तो इसको हम लोग वापस फिर से गैस पे रख देंगे। इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जब ये petha थोड़ा सा गर्म होगा तो हल्का सा और पानी इसमें से रिलीज़ होगा। तो इसको फिर से उसी प्रोसेस में हम लोग चलाते रहेंगे और देखिए इस तरह से उलट पुलट करके चलाते रहेंगे। और फिर से जब petha बिल्कुल पानी सोख लेगा, मतलब ये चाशनी सोख लेगा, तो इसको गैस की फ्लेम को बंद करके इसको नीचे उतार लेंगे।
तो ये देखिए पेठे ने हमारा पूरा पानी सोख लिया है। तो अब इस तरह से एक थाली ले लीजिएगा और कटोरी, और उस पर इस तरह से छन्नी को रख देंगे और जो ये petha है ना वो सारा का सारा इस तरह से इस पर रख देंगे ताकि नीचे से भी इसमें हवा लगेगी। और इस पेठे को हम करीब बारह घंटे सुखाएंगे या फिर एक दिन या एक रात भी आप सुखा सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा लंबा स्टोर करके रखना है आपको। नहीं तो ऐसे बारह घंटे सुखाने के बाद आप इसे एक हफ्ते आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसी तरह से सारा petha लगा दिया है। ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ था फ्रेंड्स। और ये देखिए चाशनी कितनी थिक हो चुकी है। तो इसी कंसिस्टेंसी में आके हमें petha इस तरह से सुखाने के लिए रखना था। तो ये देखिए petha हमारा सूख के बिल्कुल अच्छा सा तैयार हो गया है। ये हाथ में बिल्कुल देखिए चाशनी चिपक नहीं रही है और इसके ऊपर क्रिस्टल सा दिख रहा होगा आपको पेठे के ऊपर। तो इसका मतलब है कि petha हमारा जो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। अब कोई भी एयर टाइट बॉक्स ले लीजिएगा, उसमें आप स्टोर करके इसे एक हफ्ते से दस दिन तक आराम से रख सकते हैं। अगर आप इसे फ्रिज के बाहर भी रखते हैं तो, और अगर फ्रिज के अंदर रखते हैं तो इसे पंद्रह दिन आराम से स्टोर कर कर सकते हैं आप। और देखिए कितना अच्छा जैसे बाज़ार में मिलता है ना फ्रेंड्स, बिल्कुल वैसा ही बन के रेडी हुआ था। और देखिए ये अंदर से कितना रसीला है, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ये बिल्कुल फ्री है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं है। तो मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.